नमस्कार भक्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी विधी अगर आपने कागस पर लिख कर जला दिया तो आपकी प्रेमी का कभी आपसे दूर नहीं जा पाएगी जी हाँ अगर आपको लगता है कि आपकी प्रेमी का या आपका प्रेमी आपसे बेवफाई करने वाले हैं तो सबसे पहला उपाए ये कर दीजिये और फिर हमेशा हमेशा के लिए आपकी प्रेमी का आपकी हो जाएगी उसके मन में आपका प्यार इतना जादा हो जाएगा कि आपको छोड़ कर वो कहीं और नहीं जा पाएगी तो अगर आप जानना चाहते हैं ये विधी तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए क्योंकि मैं आज आपको बताने वाली हूँ इसके बारे में और अगर आपने भी तर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे बेल आइकन को दबा दीजे दोस्तों तब ही आपको हमारे जो नए विडियो जाते हैं उनका अपडेट भी तुरंट मिल जाएगा दोस्तों कई बार लोग ऐसा कहते हैं कि उनका काम नहीं हो पा रहा है वो लोग कोशिश कर रहे हैं पना नहीं कितनी तरह के टोटके उपाय कर लिए लेकिन फिर भी उनका काम नहीं हो पा रहा है अगर आपके साथ ऐसी समस्या है दोस्तों तो आप हमारे नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं हमारा नंबर आपको स्क्रीन पर नजर आएगा विडियो के टाइटल पे भी हमारा नंबर आपको मिल जाएगा उस पर आप हमें कॉल लगा सकते हैं दोस्तों आपको पूरे सब्र के साथ पूरे विश्वास के साथ इस उपाय को करना है और ये बहुत ही जादा शक्तिशाली है ये तुरंत असर दिखाता है आपकी भी जो समस्या है आपका जो प्यार है आपकी जो प्रॉब्लम है वो सब कुछ आपको मिल जाएगी यानि कि सम बस्याद दूर होगी और प्यार आपकी बाहों में होगा। इसे आप पूरे विश्वास के साथ कीजिए, मन में कोई डाउट मत रखिए। सबसे पहली चीज जो आपको लेनी है वो है एक कागज लेना है आपको एक कागज लेले छोटे साइस का बस इतना छोटा साइस लेना है जिस पर आप अपनी प्रेमिका का नाम लिख सकें। उसके बाद आपको एक छूटी कटोरी में घी लेना है और घी में आपको चुटकी भर हल्दी मिला देनी है। थोड़ा सा घी लेना है आधा चम्मच घी से काम बन जाएगा दोस्तों, बहुत सारा सामान इस उपाये के लिए आपको नहीं चाहिए। आपकी रसोई में से ही आप इन चीजों को ला सकते हैं और इस कारगर उपाये को कर सकते हैं जो की आपकी प्रेमिका को आपकी बाहों में ले आएगा। एक कटोरी में थोड़ा सा घी रख लीजे और उसमें चुटकी भर हल्दी आपको डाल देनी है। साती सात जो कागर पर आपने अपनी प्रेमिका का नाम लिखा है। उस कागर के ऊपर आपको एक मंत्र फूकना है और सिर्फ आपको पढ़ना है ग्यारा बार। ग्यारा बार मंतर पढ़कर कागस पर फूंक दे और उसके बाद आपको उस कागस को घी और हल्दी में अच्छी तरीके से डुबा देना है जो घी आपने लिया था उस पर कागस को इस तरह से आपको लपेटना है कि वो सारा घी और हल्दी उस पर अच्छी तरह से लग जाए इसके बाद एक चिम्टे की सहायता से आपको उस कागस को जलाना है माचिस से जला सकते हैं या फिर आप सीधा उसे लिजाकर गैस के पास भी जला सकते हैं जब आप इस कागस के टुकडे को जला रहे होंगे उस समय आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रेमिका के बारे में सोचना है वो प्रेमिका जो आप से पहले बहुत जादा प्यार करती थी या अभी भी करती है लेकिन उसके मन में कुछ उपर नीचे हो जाता है और जिसकी वज़े से वो आपसे लड़ाई कर लेती है आपसे दूर हो जाती है आपसे मद्भेद हो जाता है उसके मन में तो इन सारी परिशानियों को दूर करेगा ये आसान सा उपाए इसको आपको करना है दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कहा था कि इसमें आपको एक मंत्र बोलना होगा, मंत्र है О्म कामदेवाई अमुकम वश्यम स्वाहा, यहां पर आपको अमुकम की जगे पर बोल देना अपनी प्रेमिका का नाम. जैसे कि मान लिजे आपकी प्रेमिका का नाम अगर है सरिता तो आपको बोलना है ओम काम देवाए सरिता वश्यम स्वाहा बहुत ही आसान उपाय है इसे आप कीजिए दोस्तों अगर आपकी कोई भी और शिकायत है कोई भी और समस्या है तो आप हमारे नमबर पर कॉल लगा सकते हैं हमसे बात कर सकते हैं हम आपकी हर समस्या को दूर करेंगे आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद दोस्तों